नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। मंगलवार को जब sonia gandhi भारतीय संसद के नए भवन के पहले सत्र में अपना नोट पढ़ रही थी, ऑब्वियसली महिला आरक्षण को लेकर के उनका कहना था कि इसके लिए परिसीमन की ज़रूरत नहीं है और इसे अभी लागू किया जाए। तो ये कहकर के उन्होंने कई सारे सवालों को जन्म दे दिया, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी पिछले तीन टर्म से जब भी वो टिकट अलॉट करती हैं तो वो ऑलमोस्ट जो उनका टिकट देने का नज़रिया होता है ना, वो थर्टी परसेंट आरक्षण को देख करके ही होता है। तो सोनिया जी से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि उन्होंने क्या इसको अपनी पार्टी में लागू किया कांग्रेस में? वो चाहें, हालांकि ये बिल पास हो चुका है, लेकिन इसे इम्प्लीमेंटेशन जो है इसका दो हज़ार उनतीस में होगा, यानी कि टू ज़ीरो टू नाइन में, लेकिन वो चाहते हैं कि इसे अभी लागू किया जाए। अब आज इसी पे बात करते हैं। जो दल ये कह रहे हैं कि आरक्षण को इसी लोकसभा आगामी जो लोकसभा चुनाव है उससे पहले लागू कर दिया जाए, तो वो दल आज़ाद है। जब बीजेपी अपने अपने संगठन में तैंतीस परसेंट को महिलाओं को देने को फॉलो कर रही है, तो ये दल भी इस प्रक्रिया को फॉलो कर सकते हैं। इससे भी अगर हर दल अपने यहाँ थर्टी थ्री परसेंट को फॉलो करता है तो ऑब्वियसली महिलाओं की भागीदारी बढ़ेगी ना सत्ता में। एक बात और समझ लीजिए कि इस बार बीजेपी ने अपने संगठन में, यानी कि जो आगामी चुनाव आने वाले हैं दो हज़ार चौबीस, उसमें थर्टी थ्री परसेंट क्या वो इससे भी ज़्यादा भागीदारी देने वाली है। उनको अपने संगठन में बीजेपी अधिक से अधिक भागीदारी का मौका देने वाली है। दरअसल भारतीय संसद के भवन के पहले सत्र का श्री गणेश अनेक दृष्टियों से ऐतिहासिक, यादगार और अविस्मरणीय रहा। मंगलवार के शुभ दिन पर अनेक नए अध्याय और ये समझ लीजिए कि अमिट आलेख रचे गए, जिनमें ये भी देखने को मिला कि सरकार यानी कि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के बीच माहौल भी बहुत खूबसूरत दिखाई दिया। ये तस्वीर जो है बड़ी दुर्लभ दिखाई देती है और सबसे जो इसका खूबसूरत पहलू था वो था Naari Shakti Vandan Adhiniyam 2023 के रूप में नारी शक्ति का जो एक नया अभ्युदय का इतिहास रचा गया, वो सबसे बेहतरीन पल था। ये सुन कर के, ये देख करके बहुत अच्छा लगा कि सभी नेताओं ने पार्टी लाइनों से ऊपर उठ करके बाबा साहब अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी जैसे कहिए सभी महान भारत को बनाने में जिनका योगदान रहा उनको याद किया। और हर राजनीतिक दल महिला उत्थान, उनके विकास के लिए संस्थानों में संतुलित महिला प्रतिनिधित्व के लंबे चौड़े दावे करते रहे हैं और वादे भी, लेकिन जब समय आया तो महिलाओं को उनका हक देने में अनेक किंतु परंतु सामने आते रहे। और पिछले लोकसभा चुनाव में बयासी महिला सांसद चुन करके आई। अब आप ये देखिए कि जब से देश आज़ाद हुआ, जब से चुनावी प्रक्रिया शुरू हुई, तब से ये संख्या सबसे अधिक रही थी। अब इसमें 100 महिलाएं और भी शामिल हो सकती हैं, यानी कि 181 का टारगेट है अगर हम बिल की बात करें तो। लेकिन सभी को इंतजार है आरक्षण का। क्यों? क्यों इंतजार रहा आरक्षण का? क्यों इससे पहले लोगों को नहीं लगा कि हमें महिलाओं को स्थान देना चाहिए? ये बात तो बहुत पुरानी है ना, करीब दो दशक से भी ज़्यादा पुरानी है ये बात, जिस पे हमेशा बात होती रही, लेकिन इस पे इम्प्लीमेंटेशन इसका नहीं हुआ। मंगलवार को सोनिया ने कहा कि इमीडिएटली आरक्षण चाहिए और उनकी पार्टी कांग्रेस पार्टी इसका समर्थन भी करती है। और अधिकांश दलों ने इस बिल का समर्थन किया, थोड़े से किंतु परंतु लगाए और अलग सेगमेंट को लेकर के, लेकिन एंड ऑफ द डे सबको ये मंजूर था, मंजूर है। और सिर्फ उनका ये कहना कि इसे इमीडिएटली लागू किया जाए। तो मैं पर्सनली ये समझती हूँ कि जो दल अपने यहाँ महिलाओं की भागीदारी बढ़ाना चाह रहा है तो वो 33% क्या, वो 50% महिलाओं की भागीदारी बढ़ाए, किसने रोका है उन्हें?
वो जो महिलाएं आगे आएंगी, जो संसद में बैठेंगी, वो खुद आगे आकर के समाज की दूसरी महिलाओं का भी उत्थान करेंगी, उन्हें आगे बढ़ाएंगी। और हैरान करने वाली बात है दोस्तों, 2019 से पहले हुए चुनावों में जीतने वाली महिला सांसदों की संख्या हमेशा बयासी से कम रही है। तो अब आप सोच लीजिए, अंडरलाइन कीजिए इसको कि इसका श्रेय किसे जाता है, जिसने बिना किसी बिल के अपने यहाँ लगातार महिलाओं की संख्या बढ़ाई, अपने संगठन में महिलाओं को मौका दिया काम करने का। विधानसभाओं के हाल ही के जो लोकसभा जैसे ही हाल हैं उनके भी, ऐसे हालात में भाजपा और मोदी सरकार ने ये जो साहस का परिचय दिया है ना, महिला आरक्षण विधेयक को पेश करके और इसे बिल की शेप दे करके, ये एक सराहनीय कदम है। इससे यकीनन लोकतंत्र मजबूत होगा, इससे शासन चलाने में महिलाओं की भागीदारी बढ़ेगी, उनके खिलाफ होने वाले अत्याचार भी कम होंगे। सवाल सिर्फ सांसद विधायक का नहीं है दोस्तों, प्रयास होने चाहिए कि मंत्री पद तक महिलाओं की भागीदारी बढ़े और इस दिशा में भी बीजेपी अब तक आगे रही है। जो तस्वीर सामने आती है उसके अनुसार देखिए तो बीजेपी ने इस पर पहले से ही काम किया हुआ है। बीजेपी ने अपने यहाँ महिलाओं को जो स्थान दिया है वो काबिल तारीफ है, उनकी उनको मंत्री पद दिया है। अब राजनीति में भी देखिए, sonia gandhi गांधी परिवार से आती हैं, यानी कि उनका अपना कोई योगदान नहीं है। मायावती, उनको काशीराम ने डेवलप किया तो उनका श्रेय, मायावती का श्रेय काशीराम जी को जाता है। और भी कई नाम है, प्रियंका गांधी को देखिए, उनके नाम के पीछे भी गांधी लगा हुआ है, तो उसका उनको श्रेय मिल जाता है, उनको उसका फ़ायदा मिल जाता है। अब आप सुषमा स्वराज जी को देखिए, जो हमारे बीच में नहीं है, वो एक सेल्फ मेड राजनीतिक हस्ती रही हैं। उनका यूं कहिए उन्हें किसी का सपोर्ट नहीं मिला। स्मृति ईरानी है, निर-, निर्मला सीतारमन, mamata banerjee, ये लोग अपनी मेहनत से मुकाम पाने में हासिल हुए हैं। और सुखद ये कि इन्होंने अपने पृष्ठ खुद लिखे। कामयाबी का परचम लहराने वाली महिलाओं ने उत्तर प्रदेश विधानसभा में भी इतिहास रचा है। 2022 के अगर हम विधानसभा चुनाव देखें ना, तो 33 महिला उम्मीदवार जीत करके अपनी जीत का परचम लहराने में सफल रही। 2017 में अड़तीस, थर्टी एट महिलाओं विधायकों ने जीत हासिल की थी और इस बार विधानसभा चुनाव में 4442 उम्मीदवार मैदान में थे। इनमें आप जानते हैं कितनी महिलाएं थी? 560 महिलाएं थी। और अंतिम परिणाम आने तक सबसे अधिक 25 महिलाएं जो थी वो भारतीय जनता पार्टी गठबंधन से जीती थी और समाजवादी पार्टी की 6, कांग्रेस की केवल एक महिला। वो कांग्रेस जिन्हें सबसे ज़्यादा जल्दी पड़ी हुई है कि इसे अभी लागू कर दिया जाए, बिना इसके नियम, बिना इसके कानून जाने। तो आपको समझना होगा कि बीजेपी तो बिना आरक्षण के ही महिलाओं को प्रमोट करती रही है, इनकी हिस्सेदारी, महिलाओं की हिस्सेदारी बढ़ाती रही है। पिछली लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने कुल उम्मीदवारों में से 53 महिलाओं को टिकट दिया था और पार्टी ने सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में महिलाओं को उम्मीदवार बनाया था। यूपी में 10, महाराष्ट्र में 7 और गुजरात में 6 महिलाओं को टिकट दिए थे। कोई कमी नहीं थी। और बीजेपी की तरफ से 41 महिलाएं उम्मीदवार चुनाव जीतने में सफल रहीं। खास बात यह है कि बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में संसद और विधानसभाओं में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए यानी कि 33% का आरक्षण का वादा जो है बड़ी प्रमुखता से किया था। इससे पहले 2014 में 428 सीटों पे उन्होंने अपने उम्मीदवार उतारे थे और उस समय 38 महिलाओं को टिकट दिया था। वहीं कांग्रेस की भी मैं आपको स्थिति बताती हूँ। कांग्रेस ने भी 2019 के लोकसभा चुनाव में संसद और विधानसभाओं में महिलाओं को 33% आरक्षण का वादा जरूर किया था, लेकिन इसके विपरीत कुल उम्मीदवारों में से सिर्फ 54 महिलाओं को टिकट दिया। इनमें भी 6 जो महिला थी वही जीतने में सफल रही। कांग्रेस की तरफ से उत्तर प्रदेश में 12 महिलाओं को टिकट दिए गए थे, पश्चिम बंगाल में 8, मध्य प्रदेश में 5 और राजस्थान में 4 महिला कांग्रेस आ, महिला महिलाओं को कांग्रेस ने टिकट दिए। अब साल 2014 में कांग्रेस का टिकट देने का प्रति प्रतिशत जो था ऑलमोस्ट सेम था और कांग्रेस ने चार सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे। इनमें 60 सीटों पर, यानी कि अगर परसेंटेज के हिसाब से देखें तो वो करीब करीब तेरह परसेंट बैठता है। इतनी महिलाओं को उन्होंने टिकट दिया था, तेरह से भी थोड़ा कम बैठता है। 2019 में अब तक की सबसे अधिक महिलाएं चुनाव जीतकर संसद पहुंची। संसद लोकसभा में पाँच सौ बयालीस सांसदों में से अठहत्तर महिलाएं जीती थी। इनमें भी सबसे अधिक उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल की ग्यारह ग्यारह महिलाएं जीती थी। इस तरीके से सत्रहवीं लोकसभा में ये परसेंट परसेंटेज जो है चौदह परसेंट के करीब जो है पहुंच जाता है। और उन्नीस सौ बावन की अगर बात करूं तो सबसे अधिक महिला सांसद थी इस हिसाब से। और 2014 से सोलहवीं लोकसभा में चौंसठ महिलाएं जीती थी और पंद्रहवीं लोकसभा में बावन महिलाएं थी जो चुनी गई थी। चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा की 542 सीटों के लिए जब परिणाम घोषित होते हैं तो उनमें सर्वाधिक 40 महिलाएं उम्मीदवार जो थी वो बीजेपी के टिकट से चुनी गई थी। और वहीं कांग्रेस के टिकट पर सिर्फ और सिर्फ sonia gandhi ने महिला उम्मीदवार के रूप में रायबरेली से जीत हासिल की थी। तो अब दोस्तों आप ये समझ लीजिए कि अगर पार्टी चाहे तो महिलाओं को जो उनकी स्थिति है वहाँ से उठा सकती है, और वो अगर चाहे, मैं ये बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि आ, sonia gandhi ने ये बहुत अंडरलाइन करके बात कही थी कि इस बिल को अभी अभी लागू कर दीजिए पास होने के बाद। तो जो उसके साथ जो नियम और कानून जुड़े हुए हैं, क्योंकि ये बिल जो है पुराने रूप में नहीं आया है, इस बिल को नए रूप में जो है प्रस्तुत किया गया था, पेश किया गया था और उसके बाद इसे पास किया गया है। अब ऐसे में आप ये देखिए कि देश और प्रदेश की राजनीति बदलने वाली है, लोक प्रतिनिधित्व के प्रतिष्ठानों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ेगी, जो फिलहाल काफ़ी चिंताजनक उसका ग्राफ है। उत्तर प्रदेश में इसका व्यापक असर देखने को मिल सकता है, क्योंकि तैंतीस फीसदी आरक्षण के बाद यहाँ जो विधानसभा की तस्वीर है ना, एकदम बदलने वाली है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये मेरा कंटेंट आपको पसंद आया है तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी फॉरवर्ड कीजिए। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को subscribe भी कर लीजिए, ताकि जो भी मेरा लेटेस्ट कंटेंट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।